हलो फेंट्स मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel programming with विशाल तो फेंट्स आज का जो हमारा वीडियो है वो ES6 का अभी तक के हम लोगों ने जितने भी वीडियो देखे हैं उनमें सबसे ज्यादा important वीडियो है क्योंकि यहां से अब हम बिलकुल एक अलग लेवल पर coding के जाने वाले हैं और topic का नाम है हमारा modules अगर आप लोगों ने कभी भी react पर या JavaScript की किसी और library पर काम किया होगा तो आप थोड़ा बहुत शायद आप समझ गए होगे कि हम लोग किस topic के बार में यहाँ पर बात करने वाले हैं तो सबसे पहले तो friends हम लोग जो हमने अभी तक जो JavaScript पड़ी है हम लोग उसमें आते हैं यहाँ पर उसके बाद हम लोग इसकी requirement को समझते हैं फिर हम लोग यहाँ पर decide करते हैं कि क्यों हमें modules की basically जो जरूरत है वो यहाँ पर पड़ती है तो normally friends अगर हम लोग traditional application की बात करें Java script की जब मैं बोलता हूँ तो जब आप actual में project बनाते हैं आपके तो आपका project में बहुत सारा code होता है और Java script की आपके पास बहुत सारी अलग-अलग files होती है जैसे कि अगर हम लोग एक छोटा सा scenario समझें तो यह मेरा folder है जहाँ पर ES6 के मैंने सारे videos डाले हूँ अभी तक तो हम लोग यहाँ पर एक folder बना लेते हैं JS नाम से और मैं कुछ यहाँ पर Java script की जो files है वो बना लेता हूँ क्योंकि जब हम actual में project बनाएंगे तो इसी तरीक है कि हमें files जो है उनके requirement होती है तो मैं एक बोल देता हूँ file1.js इसी file के मैं कुछ यहाँ पर replica बना दे रहा हूँ दो बना लेते हैं काली इन से आपको जो moreover जो है यहाँ पर पर चल जाएगा मैं क्या आपको समझाना चाहता हूँ इन दोनों files को मैं यहाँ पर open करके रख लेता हूँ तो सबसे पहली चीज़ अगल मुझे मेरा यह जो html का page है यहाँ पर अगल मुझे इन्क्लूट कराना है तो मैं लिकूंगा src और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ js और हम बोल सकते है file1.js script tag को बंद करते हैं और same नाम से मैं एक और जो मेरी javascript की file है वो include कर देता हूँ अभी दो चीज़े हमारे सामने यहाँ पर कई बार आती है पहली चीज क्या है कि अगर मैं मेरी जो file1.js की file है यहाँ पर एक function बनाओ और function का नाम लिख दू टेस्ट इस तरीके से और एक और रेप्लिका बनाए इसको थोड़ा सा अलग तरीके से कर लेते हैं file1 underscore test और इससे मैं बोल देता हूँ file1 underscore hello और इधर भी मैं कुछ function बनाता हूँ यहाँ पर file2 file2 अगर आप देखें तो हमने यहाँ पर दो function बनाए हैं और यहाँ पर मैं बोल देता हूँ console.log और इधर मैं यह चीज़ डाल देता हूँ और यहाँ पर मैं यह डाल देता हूँ simple है कुछ मुझे नहीं लगता आप मैंसे किसी के साथ दी कोई problem होगा code को समझने में same to same यहाँ डाल देते हैं बस यहाँ 1 है वहाँ 2 कर देते हैं that's it तो हमने अलग-अलग files के अंदर हमारे अलग-अलग function बना लिए अब अगर मुझे किसी function को call करना हो यहाँ पर तो हम कुछ इस तरीके का code यहाँ पर बना लेते हैं अभी ध्यान देंगे हम लोगों ने कुछ जादा किया नहीं है बस खाली हमारे जो दो files हैं उन्हें include कर रहा है एक बाद चलते हैं console में देख लेते हैं output आ रहा है चलिए जी output यहाँ पर बराबर आ रहा है अब आप दो problem हैं यहाँ पर पहला problem क्या है कि अगर मेरी दोनों file में same function हो यहाँ पर भी और यहाँ पर भी अगर मेरे पास spelling थोड़ी मेरी गलत हो गई यहाँ पर file की उसको ignore करिएगा main जो concept है वहाँ पर हम लोग आते हैं मैंने actually अभी realize किया यहाँ पर तो main जो concept है हमारा क्या है कि अगर मैं अब इसे execute करूँगा तो यह किसको execute करेगा जब हम लोग code बनाने जाएंगे यहाँ पर हमारे हो सकता है जावा script के अंदर multiple function बन जाएं सेम नाम से क्योंकि जब आप project को बनाने जाएंगे वो time पे आपके साथ हो सकता है कि अलग-अलग developer आपके सामने काम कर दे हैं एक problem यह आया हमारे सामने same नाम के function बने होंगे और हमने जो 50 function यहाँ पर बनाए है यह एक तरीके से हमने हमारी library बना ली है और जब भी हमें कोई project बनाना होगा तो हम यह library को वहाँ पर include करा लेंगे अब हो सकता है मैं यह चाहूं कि किसी specific function को मैं किसी और को call ना कराने देना चाहूं मैं चाहता हूं कि मेरी यह file को खाली मैं इसी file के अंदर access कर सको इस file के बाहर इसे कोई भी access ना कर सके हमारे सामने यहाँ पर कोई भी possibility नहीं है इस चीज को करने की दूसरी चीज थोड़ा सा अब change करेंगे let's say मैं एक variable बना लू x is equal to 10 और इस file के अंदर इस variable को call करा लो इस तरीके से console.log अब यहाँ पर देखेगा file1.js, file2.js और अब अगर मैं यह function को call कराऊ तो output देखते हैं क्या करेगा यह function आपको output देखेगा 10 बिल्कुल ठीक है लेकिन अगर अब हम लोग यहाँ पर जो इसका थोड़ा सा process है change करें और एक file और डाल दें इसको मैं 3 कर देता हूँ यहाँ पर और इसका नाम मैं यहाँ पर 3 कर देता हूँ copy paste और इसे हम लोग 3 कर देते हैं और इसको भी मैं यहाँ पर open कर लेता हूँ इस बार मैं क्या करता हूँ कि जो इसको call करने का काम है उसको मेरी जो third file है यहाँ पर कराता हूँ अब देखिए जो flow है कैसे चलेगा यहाँ पर variable बनाया यहाँ पर function को define करा और यहाँ पर इसे call करा चलिए जी code को एक बार run करते हैं यहाँ से इसे हटा देते हैं और इसे run करते हैं आप बोलेंगे problem क्या है हर जगा तो बराबर चल रहा है अब मैं जो इसका order है थोड़ा सा change कर देता हूँ इस तरीके से कर देता हूँ एक बार hit करके देखते हैं इस बार देखे क्या हूँ इस बार code में है यह error fight क्या हुई इस बार कि हम लोगों ने order change कर दिया हम लोगों ने जहां पे function हमारा call करा है उस file को पहले include करा दिया अब आप real time पे समझेगे कि जब आप project पे काम करने जाएंगे तो आपके साथ यह order के आपको याद रहेगा क्योंकि real time पे जब हम actual project पे काम करेंगे तो इस तरीक है कि 5 file, 10 file, 15 file हो सकती है तो आपको order कैसे याद रहेगा उसका कौनसी file को उपर करना है, कौनसी file को नीचे करना है तो 2 actual में हमारे पास यहाँ पे problem आई 2 can effect 3 problem आई पहले तो हमें order याद रखना पड़ेगा इससे पहले हम लोगों ने क्या देखा था कि हमें अगर किसी function को किसी जगा पे call कराना है और same नाम के function हो जाए तो manage कर सकते हैं पर एक typical हो जाता है हमारे सामने वो code और तीसरी हमने जो चीज़ देखी अगर हम लोग हमारे function या variable को चाहें कि कोई file access कर सकी और कोई file access ना कर सके तो वो provision हमारे पास अभी तक नहीं है जितना हम लोगों ने यहाँ पे code पड़ा है तो इसी चीज़ को solve करके देता है हमें यहाँ पे ES6 के अंदर module का feature वो पूरे का पूरी जो programming को लिखने का तरीका है module जो उस पूरे के पूरे तरीके को बिलकुल बदल के यहाँ पे रख देता है अगली चीज़ module की बारे में जब भी हम बात करेंगे तो हमें एक live server की जववत पड़ेगी क्यों? क्योंकि live server के बिना जो module का आपका code है वो यहाँ पे रण नहीं होगा server अगर आपके पास examp है, vamp है तो आप server का use कर सकते हैं पर मैं examp vamp यहाँ पे किसी चीज़ की use नहीं कर दा हूँ मैं कैसी चीज़ के बारे में यहाँ पे use करने वाला हूँ जो आप लोग मुझे comment करते हैं आप देखेंगे तो जब भी मुझे मेरी file को hit करना होता है तो मेरा यहाँ पे file extension काम करता है file protocol काम करता है पर जब मैं किसी website को hit करता हूँ let's say मैं मेरे website को hit करता हूँ इस case में मेरा यहाँ पे http जो protocol है वो use होता है तो module को work कराने के लिए आपको यहाँ पे http module की जववत पड़ेगी http protocol की जववत पड़ेगी WAMP, exam या फिर अगर आपके पास java, dotnet का कोई भी अगर server है चलेगा पर अगर नहीं है कोई tension वाली बात नहीं है आपको नहीं पता server क्या होता है तो आपको खाली चाहिए यहाँ पे vs code vs code को हम लोग यहाँ पे extension है उसको हम लोग यहाँ पे डाल लेंगे और आगे का जो काम है वो देख लेंगे तो सबसे पहला काम क्या करते है हम लोग इधर आते है es6 में और यह जो मैंने files बनाई थी मैं इन सारी files को हटा देता हूँ और यहाँ पे हम लोग एक folder बना लेते है 14 नाम से क्यों क्योंकि 14 पार्ट है हमारा यह और यह वाला जो वीडियो थे इनको मैं files थी इनको मैं हटा देता हूँ तो हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे यहाँ पे हमें basic कुछ काम करने पड़ेंगे एक तो एक index की file बनानी पड़ेगी सबसे पहला काम एक folder एक और js की file बनानी पड़ेगी तो मैं js की file यहाँ बना लोगा और एक folder बनाना पड़ेगा मुझे modules का naming convention है यह ऐसा कोई rule नहीं है कि जो मैं files के नाम लिख रहा हूँ आपको वही लिखना है एक naming convention है तो उसको follow करें तो अच्छा रहेगा तो सबसे पहले यह folder को हम लोग select कर लेते हैं चलिए जी folder जो था वो हमारा यहाँ पे select हो गया इसके बाद मैंने आपको क्या बोला हम एक extension के ज़रूद पड़ेगी live server के लिए तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे extension है जो अगर आपके पास है तो बहुत अच्छा और नहीं है तो आप यहाँ पे उसे install कर सकते हैं तो यह install हो रहा है अभी जब तक यह install होगा तब तक वेट करते हैं चलिए install हो गया अब इसको बंद कर देंगे यहाँ पे हमारी file पे आ जाएंगे और अगर आप file पे राइट क्लिक करेंगे तो अब आपको एक option मिल जाएगा open with live server चलिए जी click करेंगे इस पे तो यह open करके देगा हमें इस link के उपर चलते हैं जी यहाँ से इसे बंद कर देते हैं और अब इस link को hit कर देते हैं तो यह link page पे कुछ error आ रही है ब error क्यों आ रही है क्योंकि हम लोग उने code में कुछ ऐसा चोड़ा हुआ होगा तो फिलहाल यह वाला जो code है मैं इसे हटा देता हूँ एक बार reload करके देखते हैं चलिए जी error जो है वो हमारी यहाँ पे सारी की सारी जो है चलिए जी तो हमने module लाम से एक folder बना लिया एक यह बना लिया अब एक काम कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग एक और file बना लेते हैं यहाँ पे तो मैं चलता हूँ इधर और एक new file जो है वो बना लेता हूँ यहाँ पे और file जो हमें जरुवत पड़ेगी यहाँ पे वो पड़ेगी app.js की चलिए जी तो अब structure जो है या flow अगर हम लोग moreover बोलें flow आपका कैसा चलेगा कि हम लोग index.html में हमारा html का code लिखेंगे और जितने भी हमें अब javascript बनानी है वो सारी की सारी javascript जो है हमारी यह modules नाम के folder के इंदर बनेगी app.js का क्या काम होगा कि जो भी हम लोगों ने javascript की file बनाने जा रहे हैं उसको communicate कराने के लिए entry point जो आपकी javascript का होगा वो app.js होगा और app.js को हम लोग call कराने वाले हमारे index के page में चलिए जी तो सबसे पहले एक boiler plate जो html की regular boiler plate है वो ले लेते हैं यहाँ पे यह जो code है जिसकी मुझे कोई ज़रूरत नहीं है मैं उसे हटा लेता हूँ यहाँ पे तो style की हमें कोई ज़रूरत नहीं है description की कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे हम डाल देते है ES6 modules और body में भी मुझे यहाँ पे कुछ नहीं चाहिए हाँ जी हमारे पास आगई app.js अब एक चीज ध्यान रखेंगे हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं modules के लिए तो जब भी आप यहाँ पे modules की बात करेंगे तो हमें एक attribute जो है यहाँ पे add करना पड़ेगा और जिस attribute का नाम होगा हमारा modules हमें forcefully बताना पड़ेगा modules sorry हमें forcefully यहाँ पे बताना पड़ेगा कि जो javascript की हम file यूज करने वाले हैं वो as a module यहाँ पे work करने वाली है इसके बात friends हम लोग चलते हैं हमारे module के folder में जो हमने बनाया है और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं एक नई javascript की file add कर लेते है student.js तो यह जो student.js नाम से हमने file बनाई है यह actually हमारी first यहाँ पे module की file है तो इस module के file में मैं एक function बना लेता हूँ hello नाम से इसको हम लोग करा लेते है console.log hello चलत दो काम करेंगे एक तो हम लोग यहाँ पे hello का use कर लेंगे function बनाके और एक हम लोग यहाँ पे variable बना लेंगे let name is equal to Vishal तो दो काम जो है वो मैंने यहाँ पे कर लिया इसको मैं बन कर देता हूँ open and close चलिए जी तो एक हमने variable बनाया और एक हमने यहाँ पे function है हमारा वो बना लिया चलिए जी अब next चीज यह आती है कि जो process हमें यहाँ पे module के बारे में समझना है वो देखे किस तरीके से चलता है हमने यहाँ पे app.js की जो file है उसको include कराया है तो अब app.js की जो file है वो actually में यह जो modules की हम लोग file बनाने वाले है इनका use करेगी अब अगर app.js को इन में से किसी function को use करना है तो पहले app.js को बताना पड़ेगा कि कौन सा function use करना चाहते है लेकिन उसके use करने से भी पहले student.js नाम की जो file हमने बनाई है यह अगर permission देगी किसी चीज का app.js को तभी app.js जो है उसको use कर सकती है यहाँ पे तो permission देने के लिए student.js अगर यह बोलना चाहती है कि आप मेरी किसी चीज को use कर सकते हो variable को या फिर function को तो उसके लिए पहले हमें सबसे पहला काम यहाँ पे यह करना पड़ेगा कि यह जो हमने function बनाए है यह function को एक tag का नाम बोलना पड़ेगा और वो है export export का मतलब यहाँ पे यह है कि student.js यह बोलना चाहता है कि आप हमारे यह name नाम का जो variable है इसको use कर सकते हो अब अगर जो app.js है इसको use करना है किसको use करना है यह name नाम के variable को तो इसको पहले बोलना पड़ेगा import इसको पहले name जो है उसको import कराना पड़ेगा कहां से from अब from में हमें part डालना पड़ेगा तो यह कहां पड़ा है हमारे modules folder के अंदर modules में कहां पर पड़ा है student.js के अंदर तो अब यह जो हमारा process है यहां पे हमने बोला कि student.js से हमें name नाम का जो variable है उसको access करना है और अब अगर मैं यहां पे आऊंगा और यहां पे console.lock करूंगा name को और अगर हम लोग यहां print करें तो देखिए यह आपको यहां पे जो विशाल है वो यहां पे output पे मिल गया अब आप बोलेंगे यह कर क्या रहे हो समझाना क्या चाते हो तो देखिए मैं क्या समझाना चाता हूँ मैंने एक और variable बनाया email नाम से अब अगर यह email को हम लोग यहां पे export नहीं बोलेंगे तो app.js यह email को use नहीं कर सकता उसने मना कर दिया यहां पे कि email is not defined इवन अगर आप यहां पे भी email डाल दें और इसके बाद भी access करना चाहें तो भी आप यहां पे access नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते error आप साफ पर सकते हैं क्या है कि does not provide an export name email यह बोल रहा है कि जो student.js नाम से हमने file बनाई है इसने name को export नहीं करा है तो जब तक आप export नहीं करोगे अपने किसी variable को या फिर function को तब तक आप उस variable और function को जो हमारा app.js है जो हमारे module का entry point है वहां पे उसे access नहीं कर सकते same to same चीज़ यहाँ पे मेरी function के case में भी चलेगी मैंने जैसी export कर लिया अब अगर मैं चाहूँ तो मैंने email का use name का use और name के साथ-साथ मैं hello का use कर सकता हूँ इस तरीके से और अब अगर यहाँ से hello का जो function है उसे call कराऊंगा तो देखिए यहाँ पे हमारे पास message आ जाएगा लेकिन message हमारे पास क्या आया यहाँ पे message हमारे पास आया है यहाँ पे undefined undefined शहर्द किसी और चीज़ का output बोल रहा है तो यह पता नहीं किस चीज़ का output बोल रहा है अच्छा सॉरी मैंने यहाँ पे export कराया हमने और यहाँ पे हम लोगों ने console.log कराया अच्छली खाली हम इसको call कराते है console.log नहीं कराते है अभी देखिए hello आ गया क्या हुआ था कि मैंने बोला था कि hello जो return करेगा उसको हम लोग console में डालने पर hello function तो कुछ return नहीं कराया है इसलिए आपका वो यहाँ को किसी function को access करना चाते हैं use करना चाते हैं तो हमें सबसे पहले यहाँ से उसे export कराना पड़ेगा और यह जो app.js की file है यहाँ पे उसे import कराना पड़ेगा अब आप एक चीज़ और बोल सकते हैं कि भाई अगर मुझे यहाँ पे जितने के सारे के सारे variable और function हमने बनाए है यह सारे के सारे export कराने है तो क्या सब पे export लिखना पड़ेगा तो answer है नहीं आपके पास एक तरीका और भी है यहाँ पे एक तो यह था कि आप सब के पहले initialize कर दें export और एक आपके पास और तरीका था कि आप यहाँ पे लिख सकते है export और comma से update करके बता दें जैसे कि name आपने बुला email और आपने बुला hello तो हमने बताया कि ये चीज़ों को हम लोग export कराना चाहते हैं अगर मैं किसी चीज़ को export नहीं करा हूँ यहाँ पे देखिए उसने automatically error दे दिया कि hello को export नहीं कराया गया तो जो आपकी main module की file है वहाँ से अगर आपको सारी चीज़े या एक बार में भी export कराना चाहते हैं तो आपके code के end में जो जो चीज़े export आप कराना चाहते हैं वो चीज़ आप mention कर सकते हैं next चीज यह आती है कि क्या मुझे यहां की अगर यह तीन चीज़े यूज़ करनी है तो क्या मुझे यहां पर यह तीन बार बोलना पड़ेगा कि यह name ले लो, hello ले लो ऐसा ले लो, वैसा ले लो, यह कर लो वो कर लो तो problem हो जाएगी इसमें इसका भी same to same वही थरीका है यहां पर कि हम लोग comma separate भी यहां पर लिख सकते थे इस तरीके से output देखेंगे तो output हलो आ जाएगा तो आप पर depend करता है अगर आपको एक value लेनी है तो एक एक करके value भी ले सकते हैं अगर multiple value access करनी है तो multiple value भी आप access कर सकते हैं इसके बाद हम लोग एक काम करते हैं कि एक और module बनाते हैं यहां पर teacher के नाम से teacher.js तो कैसे रहता है कि student और teacher दोनों के अंदर hello का जो method है वो available है देखिए तो teacher के अंदर भी hello का method available है student के अंदर भी hello method available है और यहां पर दोनों ने इसको import कर लिया यह है हमारा teacher का .js और यह है हमारा इधर का अब हम लोग यहां पर कर देते हैं hello t यानि के teacher और यहां पर कर देते हैं hello s यानि के student अब क्या होगा अब आपके पास error आगया अब error क्यों आया क्योंकि same नाम का function हमारे दो अलग-अलग module में बना हुआ तो अब जब app.js यहां पर hello को call कर आता है तो उसको समझ में नहीं आता कि हम किसको call कर आना चाहते हैं तो इसके लिए हमारे पास एक चीज़ आती है और उसको हम लोग बोलते हैं alias alias का अगर आप यहां पर यूज करना चाहें तो आप यहां पर alias का भी यूज कर सकते हैं तो हम लोग यहां पर कैसे बोल सकते थे as student hello और यहां पर हम लोग बोल सकते हैं teacher hello teacher hello तो इसका फायदा क्या मिल गया कि जब मैं student hello को call करूंगा तो मेरा student का hello call होगा और अब जब मैं teacher की hello को call करूंगा तो मेरा teacher का hello call होगा तो यह हम लोग यहां पर alias का यूज कर दे हैं कि जो student के अंदर hello है उसको call कराएं student hello से और जो teacher के अंदर hello है उसको call कराएं teacher hello से अगर मैं अभी भी hello को call कराऊं तो क्या होगा तो आपके सामने इस बार ये बोलेगा कि भाई hello नाम से आप कोई function बचा ही नहीं क्योंकि ये इसका एक तरीके से app.js के page में इसका नाम ही change कर देता है और नाम change करके वो इसकी जगा पे ये कर देता है जो उसने यहाँ पे apply किया है इसके साथ एक चीज और भी आती है यहाँ पे alias के case में कि अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे student पे आते हैं हम चाहते हैं कि हम student ने जितनी भी चीज़ें export करी हैं सारी की सारी चीज़ों को use कर ले तो वो भी हम लोग कर सकते हैं उसके लिए यहाँ पे हमें use करना पड़ता है basically star का तो star आपने SQL query में पढ़ा होगा तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं star as let's say stu तो यह क्या करेगा अब सारी की सारी चीज़ें जो भी export करी है जो भी export करी है student ने वो सारी की सारी automatically एक साथ यहाँ पे stu को देतेगा तो अब अगर मुझे इसके variable का नाम चाहिए let's say name चाहिए तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे dot name कुछ इस तरीके से in fact इसको हम लोग console.lock कर देते हैं इस तरीके से अब देखेगा output variable error आ गई कुछ इसको यहाँ से हटा देते हैं देखेए output आपके सामने विशाल आ गया अगर मैं name करूंगा यहाँ पे तो वो नहीं समझ पाएगा कि यहाँ पे name में क्या हो रहा है इसके लिए हमें यहाँ पे बोलना पड़ेगा कि जो alias दिया गया यहाँ पे उसका जो भी variable हमें call कराने है वो हमें यहाँ पे call कराने तो यह basically आपका process होता है यहाँ पे module का तो सबसे पहले जितना मैंने आपको explain करा है उतना अगर clear cut आपको समझ में आ गया है तो फटक से एक video को like कर दीजे और एक comment कर दीजे खली कि module completed तो पता चल जाएगा कितने लोगों का जो module है यहाँ पे वो concept clear हो गया module clear या फिर module complete नाम से आप कुछ भी बेच सकते हैं अब यहाँ पे भी हमारे पास अलग-अलग multiple scenario आ सकते हैं जैसे कि जब हम project बनाएंगे तो project में हो सकता है हमारे पास हम लोगों ने आज student.js नाम से जो है file बनाई है हो सकता है कि हमारे पास student.js नाम से file की जबुवत ना पड़े हमें student नाम से एक folder ही बनाना पड़ जाए और उस folder के अंदर हमारी multiple js की file आ जाए जैसे student fees.js student marks.js तो अगर ये भी तरीका आपको apply करना है तो वो तरीका भी आप यहाँ पर apply कर सकते हैं कि जो हम लोगों ने यहाँ पे js file यहाँ पर बनाई है ये js file ना बना के हम लोग folder बना लें और folder के अंदर javascript रख लें. perfectly fine है वो भी अगर आप करना चाहें वो भी आप कर सकते हैं. basic structure क्या है जो module बनाने का और किस तरीके से work करता है वो हमने यहाँ पर basically देख लिया कि किस तरीके से यहाँ पर execute होने वाला है इसके बात friends हमारे पास एक और चीज आती है ES6 में जो modules की जब हम बात करते हैं और वो हमारे पास आता है default तो हमारे पास एक और होता है यहाँ पर default function तो पहले हम लोग उसको बना लेते हैं फिर उसके बारे में बात करते हैं तो एक file में आप एक ही जो है यहाँ पर default function अपना रख सकते हैं तो मैं यहाँ पर बना लेता हूँ default function और हम लोग इसको बोल देते हैं यहाँ पर let's say console.lock और यहाँ पर बोल देते हैं error आ रही है मुझे पता है उसको हम लोग ignore कर लेंगे I am default इस तरीके से अगर आप एक default function यहाँ बनाना चाहें आप बना सकते हैं आप एक चीज देखेंगे तो आप मुलेंगे यार चलो ठीक है default function बता रहे हो आपने बताया नहीं default function क्या होता है चलो वो भी ठीक है पर यह error क्यों आ रही है error इसलिए आ रही है क्योंकि अगर आप इस पर mouse over करेंगे तो यह आपको explain करेगा default function हम लोग जब भी बनाते हैं उसका एक ही काम होता है और वो यह है कि वो जरूर export होना चाहिए अगर आपने जो default function बनाया है वो export नहीं हो रहा है इसका मतलब कहीं न कहीं कुछ न कुछ गजबड है तो यहाँ पर इसका मतलब यह है कि default function हमारा जो call होगा जब तो उसके लिए export लिखना पहली चीज़ ज़रूरी है again अभी मैं आपको explain करता हूँ यह क्या है फिलाल इसको एक बार call करके देखते हैं call करने के लिए वही काम हमें यहाँ पर करना पड़ेगा student.js में अगर हम जाएंगे हमें default को call करना है तो हमें यहाँ पर बताना पड़ेगा जैसे कि अगर मैं यहाँ पर बोल दू stu.default क्यों stu.default stu हमारा student है चलेंगे एक बार execute करके देखेंगे तो आपके पास यहाँ पर answer आगे I am default और in fact एक काम करते हैं यहाँ से return कर लेते हैं हम लोग नहीं तो वो हमारा जो code है वो थोड़ा सा गरबर हो जाएगा यहाँ पर चलिए जी इसको return कर लेते हैं और अब अगर आप देखेंगे तो I am default आगया अब यह जो default function है जैसा कि मैंने पहले भी बोला एक page में एक ही रहेगा और इससे पहले आपको export लिखना compulsory है तो default function का जो concept आया वो basically कुछ और कहानी को लेके यहाँ पर आया थोड़ा सा आपको deep में समझना पड़ेगा कि क्या मैं आपको explain करता हूँ यह आपे तो कई बार हम जब हमारे module बनाते हैं हम यह चाहते हैं कि हमने जो हमारे variables या फिर हम लोगों ने हमारे जो function बनाए हैं वो सारे के सारे हम export नहीं कराना चाहते हम हमारे individual function को यह power नहीं देना चाहते कि वो export हो हम इसकी जगा एक ऐसा function बनाते हैं जो सारे के सारे code को हमारे export करके देगा अगेन मैं एक बार आपको बोलता हूँ मैंने क्या बोला मैंने आपको यहां बोला कि अगर आप चाहते हैं कि अपने सारे के सारे function को आप यह power नहीं देना चाहते कि वो export करें जैसे कि आप hello को power नहीं देना चाहते है कि वो export हो इस तरीके की हो सकता था आपके पास एक से ज़्यादा function हो उस case में हम लोग क्या करते हैं default को खाली export कर देते हैं और default का use करके उसे use कर लेते हैं बहुत ज़्यादा concept use actually होता नहीं है पर एक module के अंदर concept है इसके लिए मैंने आप लोगों को खाली यहाँ पर explain करा है अगर अभी भी कोई problem है इसको समझने में तो आगे चलके जब हम इसका implementation करेंगे तो आपको यह चीज यहाँ पर clear हो जाएगी तो यह था friends हमारा overall यहाँ पर module के बारे में ES6 में किस तरीके से module का concept आया और use हुआ अगर आप ध्यान से देखें तो यह वाली हमारी जो html की फाइल थी यहाँ पर हम लोगों ने बस हमारे app.js को call कराया, include कराया, type में module रखा है, इसके बाद हम लोगों ने जो भी function बनाई code करेंगे, वो सारे के सारे हमारे module की फाइल में करेंगे app.js एक तरीके से हमारा entry point होगा module से communicate करने के लिए, module के साथ बात करने के लिए, जिस तरीके से अगर आपने MVC framework पढ़ा है, तो आप समझ सकते हैं कि जो controller काम करता था, वही यहाँ पे एक तरीके से app.js जो है, वो काम करती है तो यह था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, regarding किस तरीके से ES6 के अंदर आपके module का use होता है comment box में मुझे प्लीज जरूर बताइएगा अगर कुछ question है, doubt है आपका तो, क्योंकि ये वीडियो हमारा बहुत ज़्यादा important वीडियो है topic बहुत ज़्यादा useful होगा ये, जब हम आगे react पढ़ेंगे, या और java strip से related advanced चीज़े पढ़ेंगे, तो ये concept बहुत ज़्यादा आपके लिए helpful होगा वहाँ पे, तो video friends अगर आपको पसंद आया, तो इसको like और share ज़रूर करिएगा चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी मेरे videos देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे channel को subscribe कर दीजेगा और sound का थोड़ा से issue चल रहा है माइक का मेरा, तो अगर कुछ आपको volume में problem लगे, कहीं पे थोड़ा सा खराब volume आए, तो please उसको ignore करिएगा, thank you